तो हेलो गाइज वेल्कम बेक तो आज चैनल तो गाइज आज हम करने वाले पहाड़ी स्कूल मिनीचर पिंटिंग का जो की फर्स टॉपिक है जो की फर्स टॉपिक दिया गया है क्रिष्णा विद गोपीज तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नेम क्रिष्णा विद गोफीज जेसे के दिखाया गया है नेमी से पताचाड़ा क्रिष्णा के साथ में है पेंटर मनकू मिडियाम वाटर कलरों पेपर जो की यह वाटर पेपर में बना गया है वाटर कलरी यूज करके जो की सिर्का कब बना गया था 1730 एडी साव इसकूल बंसॉली टेकनीक टेमपेरा पलेक्शन कहां पर रखा गया है नेशनल म्योदिली में तो चलिए कुछ दिस्क्रिप्शन भी है देख लेते हैं इस पेंटिंग है इस पेंटिंग में इंट कहां पर हुआ था बंसॉली टेल में हुआ इस पेंटिंग में दिखाया गया है कि ग्रिष्ञा को दिखाया गया पर वो बहित रहता है नाच रहे में की नदी के किनारे यहां ब्लैक आप देख सकते हैं यह नती है उनके किनारे है जो नाच रहे हैं यह जो रिवर है यह यह मुना रिवर है नेकलेस अराउंड यह जो निकलेस पेने वे कृष्णा यहां पर देख सकते हैं प्रियल्स मतलब कह सकते हैं कि मोटी टाइप का कुछ होता है उसी से बनाया गया है यह जो पहने हो गया है डाउन हीज लॉइन ही यलो कलर भी दोटी और कृष्णा को यहां पर दिखाया गया है यलो कलर के दोटी में इस फाइब कोपी शेस्वेलस में दिखाया गया नें पैसे तो ज्याद से सद दिखर आगाद रहें देखते हैं मेदा फाइब को पिज दिखाया गया जो कि वेल्ट प्र Human कलर टांसपारेंट 2017 जो कि एप्रेल्य्स हेब बिन सूर्ण भे कंटिनियूस काउंटनेश दूइंग कोटीश विद क्रिश्ना दी फेसे अफ आल देम आर सिमिलर चामिंग विद बिग आईज यह जो इनका फेस जो दिखाया गया बड़ा बड़ा आप में दिखाया गया है वह बहुत ज्यादा ब्यूटिफूल लग रहा देखने में आप देखे सकते है इनका आइब्रोज है जो वह कर्व टाइप में दिखाया गया देखिए जो इनका आइब्रोज है क्रिश्ना का आइब्रोज हो गया गुप्यूस का आइब्रोज हो लिक्तम कर्व टाइप में दिखाया गया जो इनका साफिसेंट प्राउंड फोर हैड है यह लॉंग चामि यहां थे, the art characteristic of painting, in this left side there is gopies who is trying to make something new to other gopies, यहां पर आप देख सकते हैं left side में जो गोपी है, वो कुछ अलग करने के सोच रिये है, यहां पर, सभी गोपी उसके अलावा, वो सोच रिये हैं कुछ अलग करें, और वेरेजिन राइट साइड, राधा इस स्टेंडिंग विद्टी फ्लोटिंग हैंस, यहां पर राइट साइड दिख सकते हैं, यहां राधा जो की खड़ी है, यह कुछ पकड़ी हुई है हाथ में, विद्टी फीमल अट्रेंशंस होलिंग अंब्रेला इन वन है, जो की वो अंब्रेला पकड़ी है अपने हैं, विद्टी फेसिल एक्सप्रेशन हैं अंट्रेंश और दि हर फेक्षैन हें, विद्टी फेसिल एक्सप्रेशन एं कौस्ट्यूम और सीमिनर, सभी एक और सब्स अब और मिडिल में दिखाया गया बेग्राइड में कि लाइड से उलेड दिखाया गया है देख सकते हीं लाइड पने यह यह और युझावित जो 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 ड्टो जो जात्वा आवा जो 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 लाइट कर दिख सकते हैं पीछे में इंडिकेट कर रहा है इंडिकेट कर रहा है पीछे में सर्फेस चाहिए इंडिकेट कर रहा है मतलब पता चल रहा है दिखने से कि यह पीछे जगा है कि पेंटिंग इस यूनिक इग्जामपल दो बन्सोली स्टाइल में बनाया गया तो इस टॉपिक में बस इतना ही तो मिलते हैं नेक्स टॉपिक में अगर मेरा अच्छा लगा हो तो वीडियो को ल इसी को पढ़ ले और अपने नोट डाउन में और अपने नोटबूक में नोटडाउं कर ले और जारा आपको पढ़ने की डिस्क्रिप्शन जरवत नहीं है बस यह मैंने जो हाइलाट कर दिया बस आप उसी को पढ़े और उसी को एक्जाम में लिखिया आप पर अच्छे आ रहे हैं और इस नेक्स्स वीडियो में तब तक लिए बाई